जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, जिसका इतना दिनों से वेट किया जा रहा था forest guard physical admit card के बारे में, वह एडमिट कार्ड फाइनली आउट हो चुका है। एडमिट कार्ड कैसे हम लोग चेक कर सकते हैं और क्या-क्या यहाँ पर लेकर जाना वगैरह है और फिजिकल डेट कब से कब तक रखी गई है, कितने लोगों को बुलाया गया है, फाइनल कट ऑफ कितनी रह सकती है, इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और दोस्त, यदि आप पहली बार Kanhaiya GS World पर आए हैं, चैनल पर आए हैं, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर फॉरेस्ट गार्ड से संबंधित आपको अपडेट हमेशा मिलता रहेगा। और यहाँ पर लाइक वगैरह भी कर देना है। देखिए, हो सकता है आपको भी अभी-अभी ऐसा मैसेज आया हो, मैसेज के थ्रू, ठीक है, यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से यहाँ पर मैसेज आया होगा, जो जहाँ जिस पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर परीक्षा लिखा होगा, किस परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड हुआ है, और यहाँ पर आपको डेट भी दे दिया होगा कि इतने तारीख से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर जैसे ही आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। चौदह मार्च 2023 को यहाँ पर यह रिलीज हुआ है। इसमें लिखा है छः सौ पचपन पदों के सापेक्ष जो कि छप्पन सौ तीस लोगों को बुलाया गया था, और बीस तारीख तीन से जनपद लखनऊ में यहाँ पर आपका शुरू होने वाला है फिजिकल, और इसके लिए सूचना एक तीन दो हज़ार तेईस को प्रकाशित की गई थी। और यह कहाँ पर होगा तो Guru Gobind Singh sports college Gudumba Gudumba Kursi road Lucknow में, ठीक है। बीस तारीख तीन से सत्रह चार दो हज़ार तेईस तक। हालांकि कुछ लंबा ही ज़्यादा इन लोगों ने खींच दिया है, यानी कि लगभग लगभग दस दिन इधर और सत्रह दिन इधर, सत्ताईस, यानी कि लगभग लगभग कहिए एक महीना के करीब यहाँ पर चलने वाला है फिजिकल, ठीक है। और कितने कितने लोगों को यहाँ पर बुलाया जाएगा तो देखिए बीस तारीख को तीन सौ लोगों को, इक्कीस को तीन सौ लोगों को, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, एक, यहाँ पर तीन सौ तीन सौ लोगों को ही बुलाया गया है। बाकी इधर भी तीन तीन सौ लोगों को, और लास्ट डे यानी पंद्रह को दो सौ तीस लोगों को, और यहाँ पर एक डेट यहाँ पर रिजर्व रखा गया है। यह रिजर्व इसलिए होगा क्योंकि जो लोग उपस्थित नहीं हो पाए होंगे फिजिकल में, उनके लिए यहाँ पर ब्लॉक डेट रखी गई होगी, आकर अभ्यर्थी यहाँ पर अपना फिजिकल यहाँ पर दे सकते हैं। बाकी छप्पन सौ तीस लोग हो गए। और एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है तो यहाँ पर इन्होंने बता दिया है कि यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आकर के डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करके आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो हम बता रहे हैं आपको कैसे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो जैसे ही आप यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, आपके सामने कुछ लिंक आएगा, उसको खोलना होगा। यदि आप उस पर नहीं आना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel Kanhaiya GS world, हमारे यूट्यूब चैनल के ही नाम से उसको सर्च कर लीजिएगा, या आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्ट जा कर के चेक कर सकते हैं। तो चलिए, जैसे ही आप यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, ठीक है। जैसे ही ऊपर वाला यहाँ पर जो न्यू लिखा है इसको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा।
जब यह आ जाएगा तो इसमें आपको पंजीकरण संख्या दर्ज कर देनी, यानी आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। ध्यान रहे रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, न कि रोल नंबर। यहाँ पर जन्मतिथि के रूप में दिन डाल देना है, यहाँ पर महीना और यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर अपना लिंक डाल देना है, यानी कि मेल फीमेल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पर सत्यापन कोड यानी कि जो यहाँ पर कोड दिया है ठीक ऐसे ही डाल करके एडमिट कार्ड पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एडमिट कार्ड कुछ इस प्रकार से डाउनलोड होकर के आ जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या क्या लिखा है, तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, उम्मीदवार पिता का नाम, पति का नाम, यहाँ पर मूल निवासी मिल जाएगा और जिला कोड यहाँ पर लखनऊ है और केंद्र कोड का क्या नाम है, Guru Gobind Singh sports college, Kursi road, Gudumba, Lucknow, ठीक है, जीरो जीरो आठ यहाँ पर है। बाकी आपका एग्जाम डेट कब है तो यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा, परीक्षा तिथि एक चार दो हज़ार तेईस को है, हाजिरी होने का समय पूर्वाह्न छः बजे है, बैच मिला है बी वन और यहाँ पर परीक्षा नियंत्रक का हस्ताक्षर है। और यहाँ पर क्या लिखा है, कृपया परीक्षा के आगे बढ़ने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा आप अपना रिजल्ट मतलब आप अपना एडमिट कार्ड यहाँ से प्रिंट करा सकते हैं। देखिए यहाँ पर फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है, तो हमने कई बार इसके बारे में बताया कि फाइनल कट ऑफ बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ने वाली, अधिक से अधिक मैक्सिमम बढ़ेगी तो तीन से चार नंबर बढ़ने वाली, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग परीक्षा देने फिजिकल में शामिल होने नहीं जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों का यहाँ पर सिलेक्शन हो चुका है। पिछली बार देखेंगे तो पिछली बार मात्र बीस से पच्चीस परसेंट परीक्षार्थी जो है कि फिजिकल में पास हो पा रहे थे, तो इस बार भी कुछ ऐसा ही होगा। तो फाइनल कट ऑफ ज़्यादा नहीं बढ़ने वाली है। जो लोग फाइनल कट ऑफ के आसपास हैं या फिर बाउंड्री पर हैं, ज़्यादा चिंता न करें, हो सकता है कि आपका भी सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि पिछली बार सीट भरी नहीं थी। हालांकि इस बार थोड़ा सा तीन गुना लोगों को अधिक बुलाया गया है, तो कट ऑफ थोड़ा बहुत इंक्रीज होगा, लेकिन बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं होगा। तो बस फाइनली आप तैयारी करते रहिए फिजिकल की। फिजिकल आपका कितना मिनट में कितना निकल रहा है, कितना किलोमीटर हो रहा है, एक बार नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं।